तो दोस्तों आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम देखेंगे कि अमेज़न का सेलर सेंट्रल का जो डैशबोर्ड होता है, अमेज़न सेलर्स के लिए जो डैशबोर्ड होता है, उसमें क्या क्या ऑप्शन जो है वो हमें मिलते हैं, साथ ही कुछ बेसिक सेटिंग्स जो है वो हमें क्या करनी होती है सेलर अकाउंट बनाने के बाद में, उसका भी थोड़ा जो है वो ओवरव्यू करेंगे। तो सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो ये अगर हम देखेंगे तो हमारे अमेज़न के सेलर सेंट्रल का जो है वो डैशबोर्ड है। यहाँ पे सेल्स बताता है कितने मार्केट प्लेस पे हम रजिस्टर्ड है, तो यहाँ पे एक बता रहा है इंडिया का जो अमेज़न मार्केट प्लेस है उस पर हम रजिस्टर्ड है। Customer feedback, account health, fulfilled orders, buyer message वगैरह, वो सारे ऑप्शन जो है यहाँ पे देखे रखे हुए। अगर हम इसको यहाँ पे साइड में देखेंगे ना तो सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन मिलता है हमें कैटलॉग का। कैटलॉग से हम बेसिकली हमारे प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर सकते हैं, अपनी लिस्टिंग क्वालिटी, इमेज अपलोड करना, मतलब हमारी जो भी कैटलॉगिंग है, जैसे जो जितने भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं उनसे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो यहाँ से मैनेज होती हैं। उसके बाद में ऑप्शन मिलता है हमें इन्वेंट्री का। इन्वेंट्री में बेसिकली हमारी जो भी इन्वेंट्री रहती है, कितना स्टॉक है, कितना स्टॉक जो है वो एफबीए में है, कितना स्टॉक जो है वो सेलर फुलफिल्ड में है, उसके बाद में इन्वेंट्री प्लानिंग है और वो सारी सेटिंग जो है वो यहाँ से हम मैनेज करते हैं। प्राइसिंग का है, यहाँ पे हम ऑटोमेटेड प्राइसिंग है, प्राइसिंग हेल्थ है, फीस डिस्काउंट वगैरह, मतलब प्राइसिंग से रिलेटेड कुछ भी अगर हमें करना है तो वो हम यहाँ से कर सकते हैं। इन्वेंट्री में भी हम जो है वो प्राइसिंग मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है, कुछ हमें टूल्स मिलते हैं जहाँ से हम ओवरऑल चेक कर सकते हैं कि भाई हमारी प्राइसिंग जो है वो हमने कैसे रखी हुई है। ऑटोमेटेड प्राइसिंग जैसे फीचर्स अगर हम यूज़ करना चाहें तो वो हम यहाँ से जो वो यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में ऑर्डर्स का ऑप्शन है। ऑर्डर्स में हमें बेसिकली सारे ऑर्डर्स दिखाता है, जो भी ऑर्डर्स हमें रिसीव हुए हैं वो ऑर्डर जो है वो हमें दिखाता है। ऑर्डर्स की रिपोर्ट क्या है, उसके बाद में रिटर्न्स जो है वो हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। तो ऑर्डर से रिलेटेड सारे ऑप्शन जो है वो हमें यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद में एडवर्टाइजिंग आता है। अगर हम अपने प्रोडक्ट को एडवर्टाइज करना चाहते हैं अमेज़न के प्लेटफॉर्म पे तो हम जो वो यहाँ से ओवरऑल चीज़ें मैनेज कर सकते हैं, जहाँ पे campaign manager, A plus content manager, deals, coupon, promotion, सारी सेटिंग जो वो हमें यहाँ पे मिलती है। उसके बाद में ग्रोथ के ऑप्शन आते हैं। ग्रोथ में क्या है, सेलर रिवार्ड हो गया, सेलर और ग्रोथ की जो भी अपॉर्चुनिटी है उससे रिलेटेड सेटिंग होगी, तो ये सारी सेटिंग जो है वो हमें यहाँ पे मिलती है। मतलब कि काफ़ी प्रोग्राम्स अमेज़न की तरफ से चलाए जाते हैं, जैसे सेलर रिवार्ड्स के प्रोग्राम हो गए तो अलग अलग तरीके के प्रोग्राम्स रहते हैं, उसमें अगर हम एनरोल करते हैं और जो भी प्रोग्राम का क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करते हैं तो हमें रिवार्ड्स जो है वो उसमें मिलते हैं। तो ये भी एक ग्रोथ का एक प्रोग्राम है जो अमेज़न की तरफ से चलाया जाता है, तो उससे रिलेटेड सेटिंग जो है वो हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। उसके बाद में आता है रिपोर्ट सेक्शन, जहाँ पे पेमेंट से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, रिटर्न से related, inventory, tax library, taxes से रिलेटेड सारी रिपोर्ट जो है वो हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। उसके बाद में अगर हम बात करें परफॉर्मेंस, तो हम ओवरऑल अमेज़न पे कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, कितने ऑर्डर जो है वो हमने टाइम पे भेजे हैं, कितने ऑर्डर जो है वो हमारे कैंसिल हुए हैं, कितने ऑर्डर जो है वो हमने भेजने में डिले कर दिया। उसके बाद में अगर हम बात करें तो कितने ऑर्डर्स के ऊपर जो है वो कस्टमर्स ने क्लेम किया है, मतलब ये चार्ज बैक क्लेम जो है वो किया है। उसके बाद में A to Z guarantee claim और वो सारी चीज़ें जो है वो यहाँ से मैनेज होती है। मतलब ओवरऑल हम अमेज़न पे कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, हमारी ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसा है, वो हम यहाँ से जो है वो ट्रैक कर सकते हैं। उसके बाद में हमें ऑप्शन मिलता है अमेज़न पार्टनर नेटवर्क का। तो यहाँ पे अगर हमारी कोई भी अलग से एप्लीकेशंस है जो हम इसके साथ में कनेक्ट करना चाहते हैं तो वो सारे फीचर जो है वो हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। उसके बाद में सर्विसेज का ऑप्शन है। थर्ड पार्टी सर्विसेज जो है वो कई वेंडर्स अमेज़न पे प्रोवाइड करवाते हैं, उनकी सेटिंग जो वो हमें यहाँ पे मिलेगी। यहाँ से हम थर्ड पार्टी वेंडर से जो है वो सर्विसेज ले सकते हैं, जैसे कि प्रोडक्ट फोटोग्राफी की होगी, टैक्सेस से रिलेटेड होगी, लिस्टिंग से रिलेटेड होगी, और अकाउंट मैनेजमेंट से रिलेटेड सर्विसेज होगी, वो सब चीज़ें जो है वो हम यहाँ से कर सकते हैं अगर हम कोई थर्ड पार्टी सर्विस लेना चाहते हैं तो। उसके बाद में बी टू बी की सेटिंग है, अगर हम बी टू बी बिज़नेस में ओपन करते हैं तो वहाँ से सारी भी चीज़ें जो वो हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद में ब्रांड से रिलेटेड चीज़ें आ गई, अगर हमारा खुद का ब्रांड है जो हम अमेज़न के थ्रू लॉन्च करते हैं तो हम अपने ब्रांड को जो है वो यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। हम ब्रांड रजिस्ट्री में एनरोल कर सकते हैं, हम अपने ब्रांड को बना सकते हैं। काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं जैसे ब्रांड स्टोर बनाना और वो सारी चीज़ें जो वो यहाँ से मैनेज होती है। लास्ट में लर्न का ऑप्शन है, सेलर यूनिवर्सिटी अमेज़न की रहती है, जहाँ से हमारी कोई भी क्वेरी है या हेल्प के फॉर्म्स रहते हैं वहाँ से हम जो चीज़ें सीख सकते हैं। तो ये तो ओवरऑल मेन्यू जो है वो हमें यहाँ पे मिलता है अमेज़न के सेलर सेंट्रल डैशबोर्ड में। उसके बाद में हम कुछ बेसिक सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेटिंग्स में सबसे पहले ऑप्शन आता है अकाउंट इन्फो का। अकाउंट इन्फो पे अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये हमारा स्टोर नेम है, इसको हम जो है वो यहाँ से एडिट कर सकते हैं। योर सेलर प्रोफाइल पे अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारे स्टोर का डिस्प्ले नेम आ गया। उसके बाद में कस्टमर सर्विस की डिटेल है, यहाँ पे ईमेल आ गया, फ़ोन नंबर और रिप्लाई टू ईमेल। तो यहाँ पे फ़ोन नंबर हमने कुछ डाल के नहीं रखा हुआ, वो हम इसको एडिट जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे लिस्टिंग स्टेटस है, अगर हम हॉलीडेज़ पे जाते हैं, अभी लिस्टिंग जो है वो इनएक्टिव है। अगर हम हॉलीडेज़ पे जाते हैं तो हम यहाँ से जो है वो सेटिंग इसकी कर सकते हैं कि भी हम कितने टाइम के लिए जो हॉलीडेज़ पे जा रहे हैं। लिस्टिंग हमारी इनएक्टिव है, पहला रीज़न तो हमने लिस्टिंग जो है वो करके नहीं रखी हुई, दूसरी चीज़ हमने कुछ चीज़ें जो है वो उसमें डाल के नहीं रखी हुई क्योंकि नया अकाउंट हमने बनाया तो जीएसटी नंबर इसमें नहीं डला हो, बैंक अकाउंट जो है वो उसमें नहीं डला हो, तो जिसकी वजह से भी जो है ये इनएक्टिव दिखा रहा है, ठीक है। उसके बाद में ये सर्विसेज जो है वो अभी हम ऑब्टेन कर रखे हैं, जैसे कि हमारा प्रोफेशनल अकाउंट है, amazon business रजिस्टर्ड है, रनवे रजिस्टर्ड है, एम एफ गोल्ड जो वो रजिस्टर्ड है। उसके बाद में अगर हम बात करें तो यहाँ से बैंक अकाउंट इन्फॉर्मेशन जो है वो हम एडिट कर सकते हैं अपनी। बैंक अकाउंट इन्फॉर्मेशन में बेसिकली यहाँ पे आता है कि हम किस बैंक अकाउंट में जो है वो पैसा लेना चाहते हैं, अगर हम उसको चेंज करना चाहें तो वो हम जो है यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली ओटीपी की रिक्वायरमेंट आ रही है, तो मैं इसको एक बार छोड़ देता हूँ क्योंकि ओटीपी दूसरे फ़ोन में आ रहा है। उसके बाद में बिज़नेस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हम यहाँ से सेटिंग कर सकते हैं, जैसे बिज़नेस एड्रेस हो गया, फ़ोन नंबर हो गया, ठीक है, ये बिज़नेस का एड्रेस हो गया, ये बिज़नेस की कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पे हो गई, इनवॉइस एड्रेस हो गया, मर्चेंट टोकन। उसके बाद में अगर हम यहाँ पे बात करें ना, जो मेन सेटिंग हमारी देखने वाली होती है वो ये है शिपिंग एंड रिटर्न इन्फॉर्मेशन। उसके बाद में सबसे पहले रिटर्न इन्फॉर्मेशन है, शिपिंग सेटिंग है और ईजी शिप सेटिंग है। तो सबसे पहले हम जाते हैं शिपिंग सेटिंग में। शिपिंग सेटिंग में बेसिकली हमें क्या देखने को मिलता है, डिफ़ॉल्ट शिपिंग एड्रेस हमारा ये है जहाँ से हम प्रोडक्ट जो है वो हमारे शिप करने वाले हैं, जहाँ से प्रोडक्ट जो है वो अमेज़न की टीम पिकअप करेगी। अगर ये एड्रेस एडिट करना चाहे तो हम यहाँ से जो वो एड्रेस एडिट कर सकते हैं। उसके बाद में ऑपरेटिंग डेज़ आ गए, किन किन डेज़ को जो है वो हम ऑपरेट करते हैं, तो यहाँ से हम इसको एडिट करके ये मेंशन कर सकते हैं कि भी हम संडे को ऑपरेट करते हैं या नहीं करते, हम सैटरडे संडे को ऑपरेट नहीं करते, जो भी हम करना चाहें उसको चेक करके यहाँ से सेव कर सकते हैं।
उसके बाद में होता है handling time. Handling time basically ये होता है कि हमें ऑर्डर रिसीव होने के कितने दिन बाद में हम जो है वो हैंडल कर सकते हैं, मतलब कि एक टाइम मिलता है हमें कुरियर पर्सन को जो है वो प्रोडक्ट हैंड ओवर करने के लिए। तो हमने एक दिन का टाइम डाल के यहाँ पे रखा हुआ है, तो मतलब आज हमें ऑर्डर रिसीव होता है तो कल हम जो है वो अमेज़न की टीम को हमें देना पड़ेगा। मतलब एक दिन का हमने जो है वो डिफ़ॉल्ट हैंडलिंग टाइम सेट करके रखा हुआ है। और ऑर्डर हैंडलिंग कैपेसिटी की भी सेटिंग जो है वो हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं कि भाई हम मैक्सिमम कितने ऑर्डर जो है वो हैंडल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने एक दिन का हैंडलिंग टाइम यहाँ पे डाल के रखा हुआ है और हम ऐसा बोलते हैं कि भाई एक दिन का तो टाइम है लेकिन हम मैक्सिमम सौ ऑर्डर तक ही हैंडल कर सकते हैं, एक दिन में इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। तो अगर उससे ज़्यादा हमारे ऑर्डर आते हैं तो फिर नेक्स्ट डे हैंडलिंग टाइम में वो चले जाते हैं। ये नया ऑप्शन है जो अभी अमेज़न ने जो इंट्रोड्यूस किया है। तो यहाँ पे हम सेम डे भी हैंडलिंग टाइम रख सकते हैं, वन डे भी रख सकते हैं, टू डेज़ भी रख सकते हैं और यहाँ पे हम कैपेसिटी भी डाल सकते हैं कि कितने ऑर्डर्स जो है वो हम एक दिन में हैंडल कर सकते हैं। तो जैसे कि सौ ऑर्डर, दो सौ ऑर्डर, तीन सौ ऑर्डर्स अपनी मैन पावर, अपनी टीम के हिसाब से हम जो भी यहाँ पे ऑप्शंस डाल के चीज़ें जो है वो डाल के रख सकते हैं। उसके बाद में देखिए यहाँ पे हॉलीडेज़ की लिस्ट आ गई। दो हज़ार तेईस में जो है वो ये हॉलीडेज़ रहने वाले हैं अमेज़न की तरफ से, ठीक है। और उसके बाद में अगर हम कोई हॉलीडे ऐड करना चाहें तो वो हम जो वो यहाँ से ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में शिपिंग प्रोग्राम हमने लोकल शॉप में जो वो एनरोल नहीं करके रखा हुआ, लोकल शॉप प्राइम में जो है वो एनरोल करके नहीं रखा हुआ, ईजी शिप प्राइम में जो है वो एनरोल करके नहीं रखा हुआ। ये क्या प्रोग्राम है इनकी आगे आने वाली वीडियोस में हम जो डिटेल में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे ईजी शिप की सेटिंग है, ठीक है। तो ईजी शिप सेटिंग में बेसिकली यहाँ पे शिपिंग फीस की सेटिंग जो है वो यहाँ पे देके रखी हुई है कि भाई हमारे जो भी ऑर्डर आते हैं, हम कस्टमर से अगर कोई फ़ीस चार्ज करना चाहते हैं, मतलब पर ऑर्डर पे शिपिंग फ़ीस, तो वो हम यहाँ से जो वो सेट करके रख सकते हैं। वो कैसे रख सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि रीजन्स हो गए, लोकल हो गया, उसके बाद में रीजनल हो गया, उसके बाद में नेशनल हो गया। तो हम चाहते हैं कि भी हमारे जो भी ऑर्डर आते हैं ना उसमें कस्टमर से हम शिपिंग फ़ीस भी लेना चाहते हैं लोकल, तो हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम लोकल कोई भी ऑर्डर आता है तो उससे जो है वो फोर्टी रुपीज़ लेना चाहते हैं, अगर रीजनल कोई भी आता है तो उससे फिफ्टी रुपीज़ हो गया, ठीक है। और उसके बाद में अगर हमारा नेशनल आ गया तो फिर फिफ्टी रुपीज़। तो इसके हिसाब से हम जो शिपिंग फ़ीस चार्ज कर सकते हैं। अब डिपेंड करता है कि भी हम शिपिंग फ़ीस कैसे जो है वो कस्टमर से चार्ज करने वाले हैं, पर ऑर्डर के बेसिस पे करने वाले हैं, पर आइटम के बेसिस पे करने वाले हैं या पर ग्राम के बेसिस पे करने वाले हैं। जैसे कि हम चाहते हैं कि भाई कोई भी कस्टमर ऑर्डर करे तो उससे फोर्टी रुपीज़ जो है वो हम शिपिंग चार्जेस अलग से लेना चाहते हैं, तो वो हम कर सकते हैं पर ऑर्डर के बेसिस पे कि उस ऑर्डर में चाहे एक आइटम कस्टमर ऑर्डर करे चाहे दस ऑर्डर करे, उनको फोर्टी रुपीज़ जो है वो एक्स्ट्रा देने हैं। अगर हम आइटम बेसिस पे करते हैं तो एक ऑर्डर में अगर कस्टमर ने दस प्रोडक्ट मंगा लिए, मतलब दस क्वांटिटी मंगा ली किसी भी आइटम की, तो उसको मल्टीप्लाई बाय दस के हिसाब से जो है वो चार्जेस लगेगा। अगर हम आइटम के हिसाब से शिपिंग चार्जेस रखते हैं। अगर हम ग्राम के हिसाब से रखते हैं तो हमारे प्रोडक्ट का जो भी वेट होगा, तो जैसे मान लीजिए एक कस्टमर ने दस प्रोडक्ट मंगाए तो उनका वेट जो हो रहा है वो एक के जी हो रहा है, तो जैसे पर 500 ग्राम के हिसाब से अगर हम फोर्टी रुपीज़ चार्ज करने वाले हैं तो एक के जी के हिसाब से हमारे जो एटी रुपीज़ वहाँ पे कस्टमर को चार्ज होंगे। तो वेट के हिसाब से भी रख सकते हैं इसको, आइटम के हिसाब से भी रख सकते हैं और ऑर्डर के हिसाब से भी रख सकते हैं। और हम इसको जो जीरो रुपीज़ मतलब फ्री शिपिंग भी जो वो कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि भी हमारी क्या बिजनेस स्ट्रेटजी है, हम किस प्राइस पॉइंट पे जो है वो सेल कर रहे हैं, तो हम उसके हिसाब से जो है वो सेटिंग रख सकते हैं शिपिंग की, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए रेट मॉडल में दो चीज़ें और बता के रखी हुई है, एक पर आइटम के बेसिस पे है और एक वेट बेस्ड पे है, जिसकी हमने सेटिंग में अभी बात की। उसके बाद में है यहाँ पे प्राइस बैंडेड। प्राइस बैंडेड में हम बेसिकली प्राइस के हिसाब से भी रख सकते हैं कि भाई इतने रुपए का ऑर्डर आए तो उसके ऊपर ये जो है वो हमें चार्जेस लेने हैं, इतने रुपए का ऑर्डर आए तो हमें ये जो है ये शिपिंग चार्जेस लेने हैं, जिसकी सेटिंग हम यहाँ से कर सकते हैं कि जीरो रुपये से अप टू इतना और इतने जो शिपिंग चार्जेस। तो दो तरीके की शिपिंग सेटिंग्स हमें जो है वो यहाँ पे देखने मिलती है, पहली आइटम और वेट के बेस के हिसाब से और दूसरी जो प्राइस के हिसाब से। जनरली जो है वो आइटम और वेट के हिसाब से शिपिंग सेटिंग जो रहती है। ईजी शिप के बाद में यहाँ पे B to B easy ship की शिपिंग सेटिंग है, जो हमें बी टू बी के ऑर्डर रिसीव होते हैं ईजी शिप से, उसकी सेटिंग जो है वो यहाँ पे बता के रखी हुई है। सेम ही सेटिंग है यहाँ पे अगर हम देखें तो शिपिंग चार्जेस की। उसके बाद में यहाँ पे आती है सेल्फ शिप की सेटिंग। सेल्फ शिप में भी अगर हम देखेंगे तो दो तरीके की सेटिंग्स हमें यहाँ पे मिलती है, एक तो एक्सपेडिटेड डिलीवरी है और दूसरा जो वो स्टैंडर्ड डिलीवरी है। तो स्टैंडर्ड डिलीवरी का टाइम जैसे चार से छः डे यहाँ पे डाल के रखा हुआ है और एक्सपेडिटेड डिलीवरी का जो टाइम है वो एक से तीन दिन का जो है वो डाल के रखा हुआ है। तो वो भी हम यहाँ से एडिट करके चेंज कर सकते हैं कि भाई इसको एक से तीन दिन रखना है या फिर इसको बढ़ाना है, तो वो सेटिंग जो है वो हमें यहाँ पे मिल जाती है। तो जैसे एक से तीन दिन का हो गया, तीन से पाँच दिन का हो गया। और जो रीजन्स में भी जैसे मान लीजिए हम गुजरात से ऑपरेट कर रहे हैं, हम अहमदाबाद में लोकेटेड हैं, तो अहमदाबाद में एक से तीन दिन है और बाकी जगह पे गुजरात के जो बाकी एरियाज़ हैं लोकल में जो आते हैं वो तीन से पाँच दिन का टाइम है, तो वो भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर हम ऐसा सोचते हैं कि भाई हम बाकी गुजरात में भी जो है वो एक से तीन दिन में डिलीवर करवा देंगे, तो हम यहाँ पे एक से तीन दिन जो है वो सेलेक्ट करके रख सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि कस्टमर जब भी ऑर्डर प्लेस करता है तो उनको एक्सपेक्टेड जो डिलीवरी डेट है वो एक से तीन दिन के बीच की दिखाएगी। तो हो सकता है कि हमारे ऑर्डर्स में जो है वो बढ़ोतरी हो या फिर कस्टमर यहाँ पे देख के जो है वो ज़्यादा ऑर्डर प्लेस करे, क्योंकि ऐसा होता है कि अगर कस्टमर को जल्दी डिलीवरी डेट दिखाती है तो कस्टमर जो है ऑर्डर प्रीफर करते हैं, क्योंकि सभी को जो है वो फास्ट चाहिए आज के समय में। तो हम यहाँ से जो है वो टाइम मैनेज कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि भाई हम कौन सी कोरियर कंपनी यूज़ कर रहे हैं सेल्फ शिप के लिए, ठीक है। तो ये सेल्फ शिप की सेटिंग जो है वो यहाँ पे हो गई। उसके बाद में वापस जाते हैं अकाउंट इन्फो में। उसके बाद में जो यहाँ पे देखिए टैक्स इन्फॉर्मेशन है, तो जीएसटी डिटेल जो है वो हमने नहीं डाल के रखी हुई थी, यहाँ से हम जो वो जीएसटी नंबर डाल सकते हैं, ठीक है। ये सारी सेटिंग्स हो गई। उसके बाद में अगर हम बात करें सेटिंग्स की तो ईजी शिप की सेटिंग जो है वो हमें यहाँ पे मिलती है। ईजी शिप की सेटिंग में बेसिकली क्या है, पिकअप एड्रेस है, जहाँ से हमारे प्रोडक्ट जो है वो ईजी शिप टीम जो है वो पिकअप करने वाली है। उसके बाद में हमारी पिकअप स्लॉट प्रेफरेंस है, स्लॉट रहते हैं कि भी कौन से स्लॉट में जो है वो हमारे पिकअप होने चाहिए, ग्यारह से दो बजे वाले स्लॉट में या फिर दो से सवा चार बजे वाले स्लॉट में या फिर जो भी नेक्स्ट अवेलेबल स्लॉट हो उसके अंदर, ठीक है। पैकेज डायमेंशन प्रेफरेंसेस में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हम जब भी बुक करते हैं पिकअप के लिए तो हमारे कुछ ऐसे शिपमेंट्स है, जैसे मान लीजिए वो सेम पार्सल में जाने वाले हैं, दो तीन टाइप के बॉक्सेस है, तो हमें बार बार डायमेंशन डालने की जरूरत नहीं है, हम यहाँ पे एक बार में पैकेज ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमारा एक है स्मॉल बॉक्सेज है, जैसे मान लीजिए तीन टाइप के बॉक्सेज में हमारे पार्सल शिप होता है, एक स्मॉल में, एक मीडियम में, एक लार्ज में, ठीक है। तो स्मॉल बॉक्सेज का जैसे मान लीजिए साइज़ दस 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 है, तो हम इसको सेव कर देंगे। तो जब भी हम पिकअप बुक करेंगे ना तो हमें वहाँ पे दिखा देगा हमारे कि भी स्मॉल बॉक्स है, मीडियम बॉक्स है या लार्ज बॉक्स है। तो हम वहीं से सेलेक्ट कर सकते हैं। हमको मैन्युअली जो है वो डायमेंशन डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमको पता है कि भी स्मॉल बॉक्सेस का साइज़ क्या है, मीडियम का क्या है, लार्ज का क्या है, तो उसके हिसाब से। उसके बाद में प्रिंटिंग प्रेफरेंस है कि हमारे जो शिपिंग लेबल है वो बेसिकली कैसे प्रिंट होने चाहिए, सेम सीट पे होने चाहिए या अलग अलग सीट पे होने चाहिए। तो ये कुछ ईजी शिप की सेटिंग है जो जब हम पार्सल बुक करते हैं ना पिकअप के लिए तो उस समय जो वो काम में आती है। उसके बाद में अगर हम यहाँ पे जाएंगे सेटिंग्स में तो हमें यहाँ पे देखिए टैक्स सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। टैक्स सेटिंग में बेसिकली हमें जीएसटी नंबर और पैन नंबर की सेटिंग आ गई, उसके बाद में डिफ़ॉल्ट प्रोडक्ट टैक्स कोड की सेटिंग आ गई और उसके बाद में डिजिटल इमेज सिग्नेचर जो है वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। उसके बाद में यूज़र परमिशंस हो गई। अब यूज़र परमिशंस में बेसिकली क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमारी टीम है और हम सब लोगों को एक्सेस देना चाहते हैं अलग अलग तरीके की, जो टीम जो काम हैंडल करती है, जो पर्सन जो काम हैंडल करता है, हम उसके हिसाब से जो उनको एक्सेस देना चाहते हैं, तो हम यहाँ से अलग अलग यूज़र्स बना के जो उनको एक्सेस डिफाइन कर सकते हैं कि ये लोग जो है सिर्फ ऑर्डर मैनेज कर पाएंगे, ये लोग जो है वो सिर्फ लिस्टिंग मैनेज कर पाएंगे, ये लोग जो है वो सिर्फ एडवर्टाइजिंग मैनेज कर पाएंगे, उसके हिसाब से तो वो एक्सेस जो है वो हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक सेटिंग्स थी जिसमें शिपिंग से रिलेटेड, टैक्स से रिलेटेड सेटिंग्स है जो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में यूज़र परमिशन से रिलेटेड सेटिंग रहती है जो इंपॉर्टेंट है, शुरू में देखनी जो है वो ज़रूरी है अगर हमारी टीम है तो उसके हिसाब से। ये ओवरऑल जो है वो हमारा अमेज़न का डैशबोर्ड है जहाँ से सारी चीज़ें जो है वो मैनेज होती है। आगे आने वाली वीडियो में हम डिटेल में सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करेंगे, ईजी शिप और ये सारे फुलफिलमेंट मॉडल इनके ऊपर और सारी चीज़ें जो वो हम समझेंगे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में हम सारी चीज़ें समझेंगे, ऑर्डर प्रोसेस कैसे करना है, प्रोडक्ट लिस्ट कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको अमेज़न सेलर डैशबोर्ड के बारे में ओवरव्यू मिल गया होगा कि ओवरऑल जो है वो कैसा डैशबोर्ड दिखता है, क्या क्या कहाँ पे कैसे कैसे ऑप्शन जो है वो इसमें रहते हैं और क्या क्या सेटिंग जो है वो हम इसमें कर सकते हैं इनिशियली लेवल पे। बाकी ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।